अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दोस्तों, कुवैत से आज की इम्पोर्टेंट खबर है। कुवैत आंतरिक मंत्रालय ने एक भारतीय प्रवासी और एक बेडोन को ड्रग्स की तस्करी के आरोप में गिरफ्तार किया है। इनके पास से आधा किलो मैथ और चौथाई किलो हसीस और दो इलेक्ट्रॉनिक तराजू मिले हैं। बता दें कि ड्रग कंट्रोल के सामान्य प्रशासन ने एक भारतीय प्रवासी के बारे में गोपनीय जानकारी प्राप्त की थी, जो कुवैत में ड्रग बेच रहा था। तुरंत उसे निगरानी में रखा गया और वह जाल में फंस गया। ये इंडियन व्यक्ति कुवैत के सलमिया इलाके में रहता था। वहां पर अधिकारियों ने इसके घर की तलाशी ली थी। उसके घर की तलाशी लेने के बाद आधा किलो मैथ सबू, एक छोटे पाउच के साथ एक इलेक्ट्रॉनिक पैमाना मिला। फिलहाल उसे गिरफ्तार कर लिया है और अब उसे डिपोर्ट कर दिया जाएगा कुवैत से। तो दोस्तों, आप लोग भी इस तरीके की गलती ना करें ताकि बात डिपोर्ट तक पहुंच जाए। साथ ही अगर आप लोगों को कुवैत में ड्राइवर की जॉब मिली है तो वहां पर ड्राइविंग के लिए जारी नियम का पालन करना बेहद ज़रूरी है। कई दफ़ा इस तरह के मामले सामने आते हैं जिसमें ड्राइवर की लापरवाही की वजह से उसे भारी सज़ा मिल जाती है। बता दें कि एक बार फिर से कुवैत से मिली जानकारी के अनुसार एक ड्राइवर को गलत साइड से वाहन चलाने के आरोप में गिरफ्तार किया है। वाहन चालक से अपील की गई कि वह उस साइड पर वाहन न चलाए जिस साइड कानून इसकी इजाज़त नहीं देता। गलत साइड पर वाहन चलाने की वजह से दो वाहन चालक के साथ साथ दूसरे लोगों की जान को भी खतरा रहता है। तो दोस्तों, हम आपको अपने हर वीडियो में बताते हैं कि आप लोगों को कुवैत के बताए गए सभी कानून और नियम को फॉलो करना होगा, वरना तो आपके ऊपर कड़ी कार्यवाही की जा सकती है।
तो दोस्तों, ये थी कुवैत से आ रही कुछ लेटेस्ट अपडेट जो मैंने आप तक शेयर करी। दोस्तों, कुवैत की ऐसी ही खबर के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि हमारा नोटिफिकेशन आपको मिल सके। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए।